Hind everyone, welcome back to my channel. This is Shivangi Bhatt and today we will be covering our topic types of models. Introduction. देखो जो मॉडल है अलग अलग टाइप के like solid model, working model और सेलिंग मॉडल। तो पहला आपका आता है सॉलिड मॉडल। सॉलिड मॉडल ऐसा मॉडल है जो आपका सॉलिड ब्लॉक ऑफ वुड से बना होता है, इंक्लूडिंग अपेंडेजेस और एडिशनल पार्ट्स जो आपके अटैच होते हैं यूजुअली बेसिक स्ट्रक्चर बनाने में। आपका जो सॉलिड मॉडल है इसको बेसिकली उस पर्पस के लिए बनाया जाता है कि जैसे NCC कैडेट्स हैं उनको दिखा दिया कि भैया देखो ये शिप के आपके पार्ट्स हैं, ये पार्ट यहाँ है, ये पार्ट यहाँ है। आप उसको सेल नहीं करवा सकते हो या पानी में नहीं उतार सकते हो उस मॉडल को। अगला आपका आता है वर्किंग मॉडल। वर्किंग मॉडल आपका बोट का एक स्केल्ड मॉडल होता है, उसके अंदर सारे मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल पार्ट्स लगे होते हैं, मतलब आप उसको चला सकते हो, वर्क करेगा आपका मॉडल। ये इसको हम डिज़ाइन करते हैं प्रोजेक्ट करने के लिए, दिखाने के लिए कि एक्चुअली में एक बोट या शिप कैसे चलती है। सेलिंग मॉडल आपका स्केल्ड मॉडल होते हैं और मोटर भी उसके अंदर फिटेड होती है और भैया वो अच्छे तरीके से सेल आपका कर लेता है। Then comes your stabilizing of model. एक आपका बहुत बड़ा एडवांटेज Ship modeling में ये है कि ऑलमोस्ट हर चीज़ें फ्लोट कर जाएंगी, ठीक है, और अगर सफिशेंट आप पावर उसको दे सकते हो ना तो वो आपका प्रोपेल भी हो जाएगी थ्रू द वाटर। तो इससे क्या होता है, एक सेटिस्फैक्शन मिल जाता है एक नॉर्मल जो मॉडल बनाता है उसको। एक मॉडल्स का जो पहला कांटेक्ट होता है पानी से, ठीक है, वो यूजुअली तब होता है कि जब पेंट की लास्ट कोट करना होता है, ठीक है, और दैट इज़ इट। फिर है आपका कि जो आपका वाटर लाइन है, ठीक है, उसको मार्क वो लोग कर लेते हैं पहले से, ताकि भैया आप उसके नीचे की जो कील और ये सब है वो आप बना सको। सी इसको तो यार just read it, just go through this thing, ठीक है, it is not that important, I am just skipping this part, ठीक है। जैसे आपके कुछ कुछ टाइप्स के हैं, हल हैं, प्लैंक्ड हल्स हैं, ठीक है, बल्क है, हल्स हैं। देखो इस इस चीज़ों को देख के ना डरने की ज़रूरत नहीं है कि यार ये क्या आ गया, कैसे पढ़ें, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। इसको आप बस एक रीडिंग लगा लो। जो मेन इम्पॉर्टेंट टॉपिक है इसमें से जो आ सकता है वो यही है कि आपके कौन से कौन सा टाइप है मॉडल के, सॉलिड, वर्किंग और सेलिंग। और बाकी आप इसको पढ़ सकते हो वैल्यू बेस में, वो may be they can ask कि भैया हाउ मॉडल्स कैन वर्क, तो इसको आप एक रीडिंग लगा लो। और मेरे अकॉर्डिंग तो इनकेस अगर इसमें से कुछ आता है तो you guys will be able to form, ठीक है, आप एक बेसिक रैपो फॉर्म कर लोगे इसके, ठीक है, before answering it. So this was all in this lecture and meet you in the next lecture. Till then take care, Jai Hind.